नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है। मैं हूँ P C VERMA और आज हम देखेंगे स्वतंत्र भारत में लोकतंत्र और राजनीतिक संस्थाओं की कार्यप्रणाली। तो हमने पहले देखा था कि किस प्रकार से जो क्षेत्रीय दल थे उनका प्रादुर्भाव हुआ था। क्षेत्रीय मुद्दे जो होते हैं वो लोकतंत्र में बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं और भारत के आज़ाद होने के बाद हमने लोकतंत्र को अपना लिया था और उसके बाद फिर लोकतंत्र के आधार पर देश में काम चल रहा था। शुरुआत में कांग्रेस का वर्चस्व था और अधिकतर स्थानों पर अधिकतर चुनाव में कांग्रेस ही जीत कराता था, चाहे लोकसभा हो या विधानसभा हो। लेकिन सन 1970 के बाद ये स्थितियाँ थोड़ी बदलने लगी। स्थितियाँ इसलिए बदली कि बहुत सारे स्थानीय मुद्दे जो थे लोगों के वो बाहर आने लगे। साथ ही साथ हमने देखा था कि किस प्रकार से कांग्रेस ने अपने सब जो दल का विकेंद्रीकरण करना प्रारंभ किया था और इसके कारण बहुत सारे जो स्थानीय नेता थे वो अपने आप को इस दौर से पीछे समझने लगे थे। और अलग-अलग राज्य जो होते हैं, तो देश के अलग-अलग राज्य होते हैं, तो हमने पहले देखा कि किस प्रकार से जो मुद्दे होते हैं वे राज्यों के स्थानीय मुद्दे होते हैं। लेकिन यदि उन्हें केंद्र स्तर पर देखा जाए, कुल मिलाकर यदि आप पूरे देश को एक मान के चले तो ये संभव नहीं है। देश की परिस्थितियाँ अलग है, हर राज्य की अपनी अपनी स्थिति है। पंजाब की कोई स्थिति है, वहाँ की कंडीशंस अलग हैं, वहाँ की समस्याएँ अलग है। उसी प्रकार से छत्तीसगढ़ जैसे हमारा है, छत्तीसगढ़ के कंडीशन अलग हैं और इसके साथ साथ यहाँ के लोगों की मांगें, विचारधाराएं वो भी अलग अलग हैं। उसी प्रकार से और भी जो राज्य हैं वे भी सब अपने आधार पे अपने विकास का कार्य करना चाहते हैं। अगर ये परिश्रम करते हैं तो उनको ये लगता है कि परिश्रम का फल उन्हें मिलना चाहिए और यही एक कारण है जिससे कि क्षेत्रीय असंतोष पनपता है। और ऐसा ही असंतोष हमने पहले पंजाब का देखा कि किस प्रकार से वहाँ पे असंतोष हुआ, जिसके कारण बहुत हद तक अकाली दल जो था उसने मांगों को उठाया। और इसी प्रकार से असम में भी इसी प्रकार की कुछ परिस्थितियां आई, लेकिन उसमें कुछ थोड़ा सा डिफरेंस था, अंतर था। और वो हम देखते हैं किस प्रकार जो असम है, जैसा कि आप समझ सकते हैं कि जो असम है वहां पर चाय के बहुत सारे बागान हैं। ये आप जानते ही होंगे कि चाय के जो बागान होते हैं वहां पे बहुत बड़ी मात्रा में चाय के लिए पत्तियों को तोड़ा जाता है। उनके बड़े-बड़े बागान होते हैं जहां पर लोग काम करते हैं और उनके आधार पे जो बागान हैं उनके आधार पे लोग अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट लेते हैं। जो चाय से संबंधित प्रोडक्ट है वो वहां से लिया जाता है। तो अब क्या हुआ, 1970 के दशक में स्वायत्तता की मांग उठने लगी और इसका कारण भी था कि जो असम था वहां पर चाय का उत्पादन होता था, अर्थात चाय बागानों का नियंत्रण जो था वो यहाँ के असम के लोगों के पास नहीं था। जो लोग थे असम से बाहर के, अर्थात कलकत्ता इत्यादि के लोग थे। तो यहाँ सिर्फ चाय के बागानों की बात ही नहीं थी, जो चाय के बागान हैं वो तो थे ही, अब ये जो बागान थे ये स्थापित तो थे असम में, लेकिन इसका जो मुख्य तौर पे नियंत्रण किया जाता था वो कलकत्ता के लोगों के द्वारा किया जाता था, जिसे आज की स्थिति में कोलकाता कहा जाता है। अब यहाँ पे जो लोग थे, अर्थात इनके जो अधिकारी थे, जो वहाँ पे काम करते थे बागानों में, वो सभी कलकत्ता के लोग थे, अधिकतर लोग कलकत्ता थे। साथ ही साथ हमने देखा है कि असम में खनिज तेल भी निकाला जाता है, तो खनिज तेल जो निकाला जाता था उसमें भी असम के लोगों को रोजगार नहीं मिलता था। अब चूँकि यहाँ जो चीजें थी, अर्थात यहाँ का स्थानीय चीजें थी, ये खनिज तेल भी वहीं से निकाला जाता था, लेकिन असम के लोगों को रोजगार नहीं मिलता था। असम के लोग असमिया भाषा बोलते थे और साथ ही साथ बंगला भी यहाँ बोली जाती थी, लेकिन जो वहाँ पे अधिकारी और अन्य लोग थे वे बांग्लादेशी लोगों को उन्होंने बंगला भाषी, बंगला भाषी कहना चाहिए, जो बंगला बोलते थे उनको उन्होंने वहाँ पे नियुक्त करके रखा हुआ था अंग्रेज शासन के समय से, और उन्हीं का ही कार्यकाल चला आ रहा था। तो असमिया भाषा बोलने वाले जो स्थानीय निवासी थे उनको ये महसूस होता था कि उनके साथ दोहरा व्यवहार किया जा रहा है, दोयम दर्जे का व्यवहार किया जा रहा है, एक तरह से निष्कृष्ट उन्हें समझा जा रहा है, इस प्रकार की भावना आ गई थी। और ये भावना जो थी, जो बांग्लादेश से लोग आ रहे थे, वहां पे हमने देखा था 1971 में जब युद्ध हुआ था, अर्थात भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था और बांग्लादेश का निर्माण हुआ था, उस समय पे बहुत सारे शरणार्थी जो थे वो यहाँ आते थे और वो बांग्लादेश की भाषा बोलने वाले लोग थे और वे आजीविका की तलाश में असम में आते थे। तो परिस्थितियां और बिगड़ गई, चूंकि इस प्रकार के हालात में लोगों के बीच धीरे धीरे 1975 आते आते ये भावना और बहुत ज़्यादा बढ़ गई कि हमारे कार्य को लोग छीन रहे हैं और हमारी जो संपदा है वो बाहर जा रही है, लेकिन हमें उसका कोई लाभ नहीं मिल रहा है, एक तरह से उनका दोहन किया जा रहा है। तो 1975 में परिस्थितियां तो प्रारंभ 1970 से ही हो गई थी, धीरे धीरे लोगों के बीच ये भावना बढ़ने लगी और फिर अखिल असम विद्यार्थी संघ आसू इसका गठन किया गया और ये गठन किया गया विद्यार्थी संघ था, जो वहां के युवा लोगों थे उन्होंने इसका गठन किया और फिर उन्होंने मांग करना प्रारंभ कर दिया जो विदेशी लोग हैं, अर्थात जो यहाँ के नहीं अर्थात असम के स्थानीय लोग नहीं है, उन्हें बाहर निकाला जाए, उन्हें हटाया जाए। और साथ ही साथ धरना, प्रदर्शन, हड़ताल, और चूंकि ये बहुत हद तक शांतिपूर्ण विरोध था तो ये प्रारंभ हो गया और लोगों ने मांग करना प्रारंभ कर दिया। मुख्य तौर पे दो मांगे थी, आ, दो या तीन मांगे कहनी चाहिए कि विदेशी लोगों को बाहर निकाला जाए जो कि वहां के नहीं हैं।
अर्थात जो लोग वहाँ पे नहीं रहते, उनकी भाषा नहीं बोलते, उन्हें बाहर निकाला जाए, स्थानीय लोगों को रोज़गार दिया जाए। अब ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मुद्दा था, जो स्थानीय लोग हैं उन्हें रोज़गार में प्राथमिकता दी जाए, साथ ही साथ असम के संसाधनों का उपयोग जो है असम के लिए ही किया जाए। कुल मिलाकर ये इस प्रकार की मांग थी कि उन्हें ये लग रहा था कि उन्हें अब दोहरे दर्जे का समझा जा रहा है तो बाहर के लोगों को हटा दिया जाए, असम से बाहर निकाल दिया जाए और स्थानीय लोगों को रोज़गार में प्राथमिकता दी जाए। साथ ही साथ संसाधन का प्रयोग वहीं के लिए होना चाहिए। और चूँकि आप देख सकते हैं कि ये मांगे एक तरह से जायज़ भी कही जा सकती हैं, आप यहाँ पे देख पाएँगे कि ये मांग जो होती है ज़्यादातर स्थानीय स्तर पे, क्षेत्रीय जहाँ भी जो भी क्षेत्र है वहाँ पे ये मांग होती ही है। साथ ही साथ ये मुख्य मांग जो थी बांग्लादेश से आए लोगों को नागरिकता को हटाना और उन्हें राज्य से बाहर निकालना, ये बहुत ही मुख्य मांग थी जिसमें अधिकतर बांग्लादेशी मुस्लिम थे और इसके कारण लोगों के बीच में आपस में बहुत भेदभाव भी बढ़ गया। हिंसा और विघटन के कारण यहाँ पे एक तरह से आंदोलन फिर धीरे से हिंसक भी होने लगा, लोगों के बीच आपस में वाद विवाद इतना ज़्यादा बढ़ने लगा चूंकि लोग धीरे धीरे बांग्लादेश से इस तरफ़ आते थे। पहले तो भारत एक था तो लोग आया जाया करते थे, लेकिन जब से पाकिस्तान बना और उसके बाद फिर बांग्लादेश का गठन हुआ तो वो थोड़ा सा बाउंड्रीज तो बना, लेकिन फिर भी बहुत हद तक लोगों का आना जाना नहीं रुक पाया। लोग सीमा को पार करके आ जाते थे और फिर इस प्रकार की स्थितियाँ पैदा होने लग गई थी कि अब जो ये घटनाएँ हैं वो आए दिन होने लगी। अब बहुत ज़्यादा जब ये घटनाएँ होने लगी तब केंद्र को इसमें हस्तक्षेप करना पड़ा, अर्थात जो दिल्ली से जो प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, जो वहाँ पे जो सिस्टम होता है पूरा, उनको भी इन्हें देखना पड़ा, क्योंकि धीरे धीरे मामले बढ़ते जा रहे थे। तो अब इसके बाद फिर जब मामले बहुत ज़्यादा बढ़ गए तब यहाँ पे ये मांग की जाने लगी कि 1961 से पहले जो लोग आए हुए थे उन्हें नागरिकता दी जाए, बाकी जो बाद में आए हुए हैं उनको असम में रह तो सकते हैं लेकिन मताधिकार नहीं मिलेगा। और साथ ही साथ 1971 मार्च के बाद जो लोग आए हुए हैं बांग्लादेश से उन्हें वापस भेजा जाएगा। अब चूँकि ये सारी चीजें पूरा करवाने का काम असम गण परिषद, जिसे आसू कहा जाता है, उसने मुख्य भूमिका निभाई इसमें। तो इसके कारण फिर जब चुनाव हुआ इसके बाद में तो आसू को बहुमत मिला और फिर इस प्रकार से आँसू जो था एक क्षेत्रीय रूप से निकलकर वो अपने पूरे राज्य पे एक तरह से उन्होंने फिर से अधिकार प्राप्त कर लिया और अपने नियम जो थे उन्होंने कुछ हद तक बनाना प्रारंभ कर दिया। इस प्रकार हम देख सकते हैं बच्चों कि जो क्षेत्रीय मुद्दे होते हैं अपने आप में बहुत बड़ी भूमिकाएँ निभाते हैं और इसी प्रकार समय समय पर ये एक लोकतंत्र की खूबी भी है कि लोकतंत्र हर किसी को आगे बढ़ने का अवसर देता है। और लोकतंत्र का जब प्रयोग किया गया, जब उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ, तो जो हमारे विचारक थे उन्होंने इस चीज़ पे बहुत विचार किया था कि किस प्रकार का सिस्टम यहाँ पे चलाया जाए। जब भारत गुलामी से पहले बहुत सारे टुकड़ों में बटा हुआ था, राजे रजवाड़े थे और अलग-अलग प्रकार की व्यवस्थाएँ थी, तो जब पूरे भारत को चलाने की बात आई तो ये सबसे बड़ी खूबी है लोकतंत्र की, जिसे आप देख सकते हैं कि लोकतंत्र में बहुत बड़ी ताकत है और जो संविधान है उसने हमें ये अधिकार दिया हुआ है कि हम अपने मांगों के लिए धरना प्रदर्शन इत्यादि कर सकते हैं। क्योंकि ये लोकतंत्र का एक हिस्सा है, संविधान में भी हमें अपनी बातों को कहने की आज़ादी दी गई है। जैसा आपने देखा ये जो मांगे हैं, जो आँसू ने अपना संगठन बनाया, अपने विचारों को रखा और इसके बाद फिर वहाँ पे परिवर्तन हुआ। तो ये माना जाना चाहिए जो सत्ता है अर्थात जो राष्ट्र है उसे संभालने के लिए इस प्रकार की बातें आने लगी। और फिर जब ये बातें बहुत ज़्यादा आने लगी तो जैसे हमने पंजाब और असम का केस देखा, तो फिर जो भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे उन्होंने इस पे बहुत विचार किया और फिर इसके बाद Panchayati Raj का सिद्धांत का सिद्धांत जो है उन्होंने विकसित किया। चूंकि ये माना जा सकता है कि यदि पूरा कंट्रोल ग्राम पंचायत स्तर पे होगा, उनको अपनी योजनाएं बनाने का अवसर मिलेगा, अपने कामों को करने का अवसर मिलेगा, तो ये और भी अधिक प्रभावी तरीके से काम हो पाएगा। और इसी को देखते हुए Panchayati Raj की कल्पना की गई और फिर उन्नीस सौ छियासी के संविधान संशोधन में ये बात लाई गई कि जो पंचायतें हैं, Panchayati Raj व्यवस्था को सभी राज्यों में बनाया गया। उन्नीस सौ छियासी में संविधान संशोधन जो हुआ था, तो विधेयक लाया गया था एक संविधान संशोधन जब उन्नीस सौ छियासी में, और इस संविधान संशोधन के द्वारा ये व्यवस्था की गई कि Panchayati Raj को सभी राज्यों में लागू किया जाएगा। अब ये Panchayati Raj का अर्थ होता है कि गांव के लेवल तक अर्थात पंचायत लेवल तक लोगों को अधिक से अधिक अधिकार मिलेंगे और इतनी छूट मिलेगी कि वो अपने नियम खुद बना सकें, अपने चीज़ों को खुद वो जारी कर सकें और स्थानीय स्तर पे साथ ही साथ विशेषकर जो गरीब तबका है या कि महिलाएँ हैं, उन्हें भी भागीदारी इसमें मिल पाएगी और जो नियम हैं, सरकार के अलग अलग तरीके के नियम जो हैं, उन्हें बनाने में उनकी भागीदारी बढ़ पाएगी, क्योंकि केंद्र स्तर या राज्य स्तर पे भी जब काम होते हैं तो बहुत हद तक वे प्रभावी नहीं हो पाते, क्योंकि हर गाँव की अलग स्थिति है, जितने भी शहर हैं, नगर हैं, अगर उनको व्यवस्था मिलती है तो इसे कहा जाता है सत्ता का विकेंद्रीकरण किया गया। Panchayati Raj जो व्यवस्था है, त्रिस्तरीय पंचायत आपने देखा होगा, पंचायत लेवल पे चुनाव होते हैं आपके गाँव में, आपके लोग खुद वहाँ पे पंच, सरपंच और अन्य प्रकार की पदों पर बनते हैं और फिर वे अपने गाँव के लिए खुद योजनाएँ बनाते हैं, खुद इसे क्रियान्वित कराते हैं, तो और ज़्यादा प्रभावी तरीके से कामकाज हो पाता है। और ये है लोकतंत्र की खूबी जो कि लोगों को ये सारे अवसर प्रदान करती है। तो इसमें आज के लिए इतना ही बच्चों। लोकतंत्र में जो स्वतंत्र भारत का लोकतंत्र है, लोकतंत्र का विकास समय समय पर होते रहा है और अलग अलग तरीकों से, निर्वाचन से और भी अन्य प्रकार से योजनाएँ बनाई जाती हैं जो हमारे लिए क्रियान्वित होती है और पूरे देश का विकास एक साथ करने के लिए बहुत बड़ा रास्ता धीरे धीरे खुल रहा है। तो आज हमने देखा कि Panchayati Raj और असम में किस प्रकार से क्रियाकलाप हुए थे, किस प्रकार से वहाँ पे आंदोलन हुआ था, जो क्षेत्रीय संगठन है उन्होंने किस प्रकार से अपना काम आगे बढ़ाया था। आँसू जो है वो एक बहुत ही सशक्त रूप से उन्होंने अपनी बातों को उठाया, क्योंकि उनकी मांगे जो थी वे केंद्र स्तर पे भी सुनी गई और आने वाले समय में अब जब उसका क्रियान्वयन हुआ तो बहुत हद तक लोगों के जीवन पे उसका प्रभाव भी पड़ा। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को सिलेक्ट करिए, साथ ही साथ चैनल को जो सब्सक्राइब करिए जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया गया है, सब्सक्राइब लिखा है जिसमें आप क्लिक करेंगे और हमारे साथ जुड़ जाएँगे और हम आपको इसी प्रकार आपसे जुड़ी हुई आपकी जानकारी की बातें बताएँगे। तो आज के लिए इतना ही साथियों, मैं P C VERMA आप सीधा रहता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।